RiceDroid का एक लेटेस्ट अपडेट आ चुका है 10.1, जो कि फिलहाल मैं अभी यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ हमारे पोको के M2 Pro यानी Miatoll के डिवाइस के अंदर। और यहाँ पे आपको क्या कुछ देखने को मिलता है इस अपडेट के अंदर वो सारी चीज़ आपको पता चलने वाली है और रियली में ये आपको काफ़ी पसंद आएगा। और पिछले टाइम से जब भी RiceDroid का अपडेट आ रहा है ना, वो भाई one of the best performance and customization provide कर रहा है। तो क्या इस अपडेट में भी सेम चीज़ आपको देखने को मिलती है नहीं, वो पता चलेगा। और इस 10.1 के अंदर क्या नया ऐड किया गया है वो भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वाले फीचर्स होने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पसंद आता है लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, और इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो आपको रेगुलर मिलेगा। तो यार प्लीज़ वेट करना अगले नोटिफिकेशन का। ये वॉलपेपर चाहिए तो मेरे telegram के वॉलपेपर चैनल पे मिल जाएगा। और यहाँ पे आप देखो कि आप देख सकते हो डबल प्ले स्टोर है, डबल यहाँ पे आपको गिग बेंच है, गैलरी देखने को मिल जाता है, म्यूजिक प्लेयर है, कैमरा है, अनटूटू का ऐप है और साथ साथ बाकी अदर एप्लीकेशंस वगैरह, जैसे कि यहाँ पे एक्वा बैटरी वाला है। तो यहाँ पे आपको फाइनली डबल ऐप को क्रिएट करने का बेनिफिट मिलता है, जैसे कि आपको MIUI पे देखने को मिलता है ना पैरेलल ऐप, सेम उसी तरीके से ये फीचर्स काफ़ी इंटरेस्टिंग और बहुत सारे लोगों के काम भी आने वाला है। और ये जो लुक देख रहे हो ना, ये तो मैंने पिछले टाइम ही बता दिया था कि आप सेटिंग के लुक को बदल सकते हो अपने मर्जी के हिसाब से, वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अबाउट पे आते हैं तो राइस ई वाई आपको 4.0 देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे एंड्रॉयड वर्जन की बात करें तो 13 है, जो कि OFFICIAL अपडेट है। और यहाँ पे डिवाइस जो है हमारा ग्राम यानी Miatoll का डिवाइस है। और यहाँ पे आप देख सकते हो 10.1 आपको देखने को मिलता है। और मैं यहाँ पे पिक्सल वर्जन यूज कर रहा हूँ यानी जी एफ्स। इसके इस बार चार अपडेट आए हैं। एक आपको मिलता है minimal G F plus A N X, एक मिनिमल जी एफ्स और एक ओनली ऑन जी एफ्स और एक वनीला। वनीला के लिए आपको गूगल के एप्लीकेशन अलग से डालने होंगे, जी एफ डालना होगा, जबकि बाकी अदर में आपको डालना नहीं होगा। तो मैं यहाँ पे जो यूज कर रहा हूँ ना वो जी एफ वाला वर्जन है जो कि पिक्सल है। तो आप minimal G F plus N X के साथ भी जा सकते हो, लेकिन यहाँ पे अलग अलग अपडेट है और मैंने यहाँ पे पिक्सल यानी जी एफ वाले वर्जन को सिलेक्ट किया है रिव्यू के लिए और टेस्टिंग के लिए। साथ ही साथ यहाँ पे आपको जनवरी फाइव का सिक्योरिटी पैच मिलेगा और RiceDroid का यहाँ पे बिल्ड नंबर आप देख सकते हो और डी एफ सी प्लस का कर्नल देखने को मिलता है। तो Miatoll में जब भी ये कर्नल यूज होता है ना भाई, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। और इस रोम का Download Link आपको मेरे telegram पे मिलेगा, क्योंकि इस रोम के साथ अलग अलग एड्स अप्लाई किए गए हैं इनके मेंटेनर की तरफ से। और यूट्यूब थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा हो गया आजकल तो नहीं दे सकता, सॉरी फॉर डेट, आप telegram से निकाल लेना, ओके। बाकी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं वही सारे ओवरऑल कस्टमाइजेशन और सेटिंग्स वगैरह जो कि मैंने आपको पहले शो कर रखे हैं। और यहाँ पे आपको fingerprint, face unlock, device encrypted वगैरह देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे स्क्रैम्बल लेआउट्स वगैरह जो कि हमारे अच्छे से काम करते हैं। साउंड के प्रोफाइल में नीचे की आने के बाद आपको यहाँ पे डायरेक्ट साउंड का इफेक्ट आपको मिल जाएगा, जो कि xiaomi वाला है, जो कि अच्छे से आपका है जो वर्किंग रहने वाला है। वहीं पे अगर बैटरी की बात करें तो यहाँ पे कोई भी आपको परफॉर्मेंस रिलेटेड ऑप्शन नहीं मिलता, but temperature, capacity, charging cycle, ये सारी चीज़ आपको देखने को मिलेगी।
वॉलपेपर के अंदर यहाँ पे ज़्यादा चेंज नहीं है, सब कुछ पहले जैसा ही है, बट यहाँ पे सिस्टम आइकन का एक ऑप्शन मिलता है जहाँ पे आप थर्ड पार्टी आइकन अगर यूज करोगे ना तो यहाँ पे सपोर्ट आई थिंक आपको मिल जाएगा। यह है इसका डिस्प्ले, जहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है वन सूट ऑटो ब्राइटनेस का ऑप्शंस वगैरह। डार्क मोड के अंदर आपको पिंच ब्लैक का ऑप्शन मिलता है, जो कि आप लोग बहुत ज़्यादा इसे प्रीफर करते हो। उसके बाद वही सारे कॉमन ऑप्शन और एलसीडी ब्राइटनेस से रिलेटेड एक और ऑप्शन यहाँ पे आपको है जो मिलेगा। बैक की आने के बाद इसका मिलता है खुद का कस्टमाइजेशन, जिसमें काफ़ी हद तक काफ़ी चीज़ें नई है, पहले जैसी है, लेकिन इस बार नया क्या है उसके ऊपर फोकस करेंगे। तो ये है हमारा यूजर इंटरफेस, जहाँ पे चार्जिंग, फुल स्क्रीन, यहाँ पे screen off animation, Monet engine और थीम इंजन देखने को मिलता है, जहाँ पे ये सारे ऑप्शन अंदर कर दिए गए जबकि ये पहले बाहर देखने को मिलते थे। तो थीम इंजन के अंदर आपको सेटिंग के लुक को बदलने का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। वॉल्यूम पैनल जो कि रियलमी और ricedroid जो कि पहले भी था, बैकग्राउंड का, कीवेस पैनल्स वगैरह का और बाकी सब चीज़ों का यहाँ पे चेंज करने का ऑप्शन, ये सब कुछ पहले से था, बस एक फोल्डर के अंदर यहाँ पे है जो इंक्लूड कर दिया गया है बस, और ज़्यादा कुछ यहाँ पे नहीं किया गया। उसके बाद हम बैक आते हैं तो आपको मिलता है स्टेटस बार, जहाँ पे क्लॉक से रिलेटेड फॉर्मेट मिल जाता है, रोमिंग का, वाईफाई का, सिग्नल वगैरह, लोगो वगैरह और बैटरी परसेंटेज जो कि आप कस्टमाइज कर सकते हो। साउंड के प्रोफाइल में आपको प्लस का इफेक्ट्स, प्लेबैक का और कॉलिंग से रिलेटेड वाइब्रेट का ऑप्शन मिलता है। और यहाँ पे एक और एडवांटेज मिलता है कि इस जो पिक्सल वाला यानी जीएप्स वाला वर्जन है, इसमें जो आपका डायलर दिया गया है ना, इसमें आपको कॉल रिकॉर्डिंग सपोर्टेड है, वो भी अनाउंसमेंट वाला, क्योंकि यहाँ पे डायलर थोड़ा डिफरेंट यूज किया गया है। जहाँ पे आप देख सकते हो अलग अलग ऑप्शन मिलते हैं कॉल रिकॉर्डिंग से रिलेटेड, तो यहाँ पे आपको गूगल का डायलर नहीं मिलता, ये आपके लिए एक एडवांटेज होने वाला है। तो आप मजे से यहाँ पे कॉल रिकॉर्ड कर पाओगे और सामने वाले को पता भी है जो यहाँ पे नहीं लगने वाला कि आपने वही कॉल रिकॉर्डिंग चालू कर रखा है। उसके बाद क्विक सेटिंग के अंदर आपको क्लॉक, बैटरी एस्टिमेट वगैरह, ईओडी ब्राइटनेस वगैरह, ऑटो ब्राइटनेस वगैरह आपको यहाँ पे मिल जाता है। डेटा यूजेज आपको मिल जाएगा। यहाँ पे रनिंग सर्विस का शॉर्टकट आपको मिल जाता है। क्लियर ऑल का बटन यहाँ पे एक्टिवेट कर सकते हो, जो कि इस तरीके से आपको दिखाई देगा। नोटिफिकेशन के अंदर आपको retracker, use app, colour background का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा और ये सारे कॉमन ऑप्शन हैं जो कि मैंने आपको पहले भी शो कर रखे हैं। मिसलिनियस के अंदर आपको गेम स्पेस मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे गूगल सर्विस आपको देखने को मिलता है, जो कि आप इनेबल कर सकते हो। ये नया ऑप्शन आया है और ये हमारा पैरेलल ऐप जिसके बारे में मैं बता रहा था। तो ये हमारा स्पेस वन है और ये हमारा स्पेस का एक न्यू ऑप्शन है जो कि मैंने एक्टिवेट नहीं किया, सिर्फ इसे एक्टिवेट किया है। तो आप देख सकते हो इतने सारे एप्लीकेशन को मैंने डबल यानी क्लोन कर रखा है, जो कि आपने स्टार्टिंग पे ही देखा है ऐप ड्रॉअर के अंदर, जो कि परफेक्टली काम करता है। जैसे कि वी एल सी को मैंने ऑन कर दिया तो यहाँ पे आप देखोगे दो वी एल सी आ चुके हैं, एक के ऊपर टैब लगा हुआ है हमारा और दूसरा हमारा है जो नॉर्मल देखने को मिल रहा है। तो ये आपके काफ़ी काम आने वाला है, काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलेगा। उसके बाद ये जो स्कारलेट सिस्टम मैनेजर है, जो कि मैंने पिछले टाइम ही बताया था, बैटरी सेविंग से रिलेटेड काफ़ी हेल्प करेगा, जो कि ऑलरेडी बताया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आपको मिल जाता है स्मार्ट चार्जिंग का ऑप्शन, हायर एफपीएस यानी 90 एफपीएस अनलॉक कर सकते हो इस सेटिंग को ऑन करते ही।
और अनलिमिटेड फोटो स्टोरेज मिलेगा और नेट फ्लिक स्पूफिंग ये पहले ही आ चुका है। बाकी पॉकेट डिडक्शन और ये सारी चीज़ें आपको पहले ही देखने को मिले हैं। यहाँ पे दो तीन चीज़ें काफ़ी मज़ेदार है और काफ़ी यूजफुल भी होने वाली है। बाकी यहाँ पे ये सब कुछ पहले जैसा ही है। यहाँ पे आपको मिलता है क्लिक पार्सल स्क्रीनशॉट वगैरह का ऑप्शन, यहाँ पे वॉल्यूम का ऑप्शन मिल जाता है, रोटेशन का, और ज़्यादा कुछ यहाँ पे नहीं है। तो छोटा सा चेंज है लेकिन काफ़ी यूजफुल चेंज है। जाते हो अगर यहाँ पे minimal G F plus N X के साथ तो भाई वहाँ पे एन एक्स का सपोर्ट मिलेगा, जो कि आपके लिए एडवांटेज यहाँ पे होने वाला है। बाकी यहाँ पे स्मूथनेस मुझे काफ़ी अच्छी लगी है और भाई काफ़ी अच्छे तरीके से रैम मैनेजमेंट भी काम करता है। अब बात करते हैं इसके परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट की, और यहाँ पे साउंड इफेक्ट जो कि मी का है, उसके अलावा यहाँ पे ऑडियो इफेक्ट्स भी दिया गया है, तो अच्छा खासा आपको कॉम्बिनेशन का आउटपुट मिलने वाला है। बाय डिफॉल्ट आपको यहाँ पे इतनी एप्लीकेशन मिलते हैं और यहाँ पे एक एक्सट्रीम का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा जो कि आपके बैटरी सेविंग में हेल्प करने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो when use का ऑप्शन एक मिल जाता है और यहाँ पे बाकी अदर ऑप्शन, तो इसके यूज से आप बैटरी को थोड़ा और सेव कर सकते हो। अनदर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है बैटरी ड्रेन की अगर बात करें तो ये 64 और मॉर्निंग में देखते हैं तो 64 का 64 ही आपको यहाँ पे नजर आता है। यहाँ पे मैं आपको टाइमिंग भी शो कर देता हूँ। यहाँ पे टाइमिंग आपको दिखाई दे रहा है 11 पीएम और जब मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो ये आता है हमारा 7:22 AM। तो फुल नाइट में 0% का बैटरी ड्रॉप जो कि काफ़ी बेहतरीन है, क्योंकि आजकल बैटरी का हालत थोड़ा ख़राब हो रखा है बहुत सारे custom rom और OFFICIAL ROM के अंदर। वहीं पे अनटू काफ़ी अच्छा गया है, गीकबेंच भी काफ़ी अच्छा है और यहाँ पे 100 पे डालने के बाद सीपीयू थ्रोटलिंग का रिजल्ट काफ़ी परफेक्ट है। बस यहाँ पे मैक्स का नंबर गायब हो गया, पता नहीं कैसे। फिर भी आप देखो मिनिमम यहाँ पे 1,87,000 देखने को मिल जाता है। उसके बाद मैंने इसे दोबारा रन किया ताकि ये जो मैक्स का नंबर है वो शो हो जाए। तो आप देख सकते हो 1,98,000 है और मिनिमम 1,74,000 है। तो यहाँ पर रिजल्ट काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं, बूस्टेड आपको मिलते हैं, जो कि काफ़ी काम आने वाले हैं। बाकी डिवाइस सर्टिफाइड है तो बैंकिंग के ऐप यूज कर पाओगे। बाकी आपको फोटो स्टोरेज अनलिमिटेड मिलेगा ही मिलेगा, साथ साथ नाइन्टी एफ अनलॉक मिलेगा ही मिलेगा। तो मेरी तरफ से अगर रिकमेंडेशन की बात करें ना तो हाईली रिकमेंडेड है। और इसका जो पहले वाला अपडेट है ना उस पर आप चाहो तो डर्टी flash कर सकते हो, लेकिन आप जी एफ वाले वर्जन से जी एफ पे जाओगे तभी। लेकिन आप मिनिमल जी एफ वाला वर्जन यूज करते हो तो आपको क्लीन flash करना पड़ेगा ताकि सब कुछ प्रॉपर है जो काम कर सके। और इंस्टॉलेशन गाइड वही सेम होने वाला है पहले जैसा ही, कोई खास एक्स्ट्रा मेथड फॉलो करने की जरूरत नहीं है। फिर भी इंस्टॉलेशन गाइड का वीडियो आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह इंटरेस्टिंग और पावरफुल रोम के रिव्यू के साथ। उसके लिए आपको Subscribe करना होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करें। Thanks for watching, bye bye.